How to fix Google File Some Files Missing Problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है गूगल फाइल के इस फाइल्स मिसिंग प्रॉब्लम को फिक्स कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों मान लीजिए आपने कोई फाइल जो है अपने मोबाइल पर सेव कर लिया, ठीक है। आप दोस्तों यहाँ पर फाइल मैनेजर की मदद लेते हैं, साथ ही साथ दोस्तों आप फाइल मैनेजर पर जाके कोई फाइल्स मैनेज करते हैं, उसके बाद दोस्तों आप जाके गूगल फाइल पर जाके चेक करते हैं, ठीक है। और दोस्तों उसमें क्या होता है, आपका जो फाइल्स है वो मिसिंग रहते हैं और दोस्तों यहाँ पर आपको शो नहीं करते। और दोस्तों यहाँ पर ऐसा कुछ भी हो सकता है कि मान लीजिए आपको कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह व्हाट्सएप पर सेंड किया है और दोस्तों वो फाइल जो है आपको फाइल मैनेजर पर शो करते और आपके गूगल फाइल पर नहीं। तो यदि ऐसा कोई भी प्रॉब्लम है, कोई फाइल जो है मिसिंग हो जाते हैं, अच्छे तरीके से यहाँ पर नहीं आते, तो आपको दोस्तों यहाँ पर ट्रबल शूटिंग प्रोसेस जो है फॉलो कर लेना है। यदि आपको ट्रबल शूटिंग प्रोसेस मालूम है तो आप डायरेक्टली वीडियो देखे बगैर आप कर सकते हैं, अपना टाइम बचा सकते हैं यहाँ पर। यदि आपको पता नहीं है तो पूरा वीडियो को देख लीजिए, प्रॉब्लम आपका जरूर फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को बिना देर के हुए शुरू करते हैं। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। साथ ही साथ दोस्तों bell icon को क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारे तरफ से लेटेस्ट अपडेट जो है मिलते रहे। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर जाके लिंक चेकआउट कर सकते हैं। और यदि आपको किसी भी तरह का प्रॉब्लम है तो दोस्तों आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज जरूर कर दीजिएगा। Twitter का लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन पर दे रखा है, ठीक है। तो अभी दोस्तों चलिए वीडियो को बिना देर किए हुए शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो फाइल्स है वो इसलिए मिसिंग होते हैं क्योंकि दोस्तों आपका जो गूगल फाइल है उसमें प्रॉब्लम है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों चलिए एक बार Google Files में भी जाके हम देख लेते हैं, यहाँ पर कोई सेटिंग्स वगैरह है तो मैं आपको वो भी शो करके बता देता हूँ। तो यह हो गया थ्री लाइन्स पे क्लिक, यह हो गया सेटिंग। अभी यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कोई सेटिंग्स आपको करना नहीं है, ठीक है। Show files are use to run an apps, तो यहाँ पर दोस्तों शो हिडन फाइल्स बता रहा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर हिडन फाइल्स की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इसके इसमें दोस्तों आपको कोई सेटिंग करने का ज़रूरत नहीं है, आपको कोई सेटिंग्स यहाँ पर नहीं मिलेगा। आपको क्या करना है दोस्तों, आपको सिंपली बैक कर देना है। सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर पर जाना है और चेक करना है आपका गूगल फाइल्स का जो वर्जन है वो कौन सा वर्जन है, ठीक है। अभी दोस्तों यहाँ पर सबसे मेन बात, यदि आपने अपडेट नहीं किया है गूगल फाइल को तो आपको उसे अपडेट करना होगा, ठीक है। आपको उसे अपडेट करना होगा क्योंकि दोस्तों यहाँ पर अपडेट नहीं करते तो ही दोस्तों आपको कुछ इस तरह का प्रॉब्लम आते रहते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं अपडेट में आपको क्या मिला है। नेक्स्ट अपडेट में improvement to audio player for enhance background audio playback, files grouping, ठीक है। तो ये सब दोस्तों यहाँ पर फिक्स करके दे रहा है और इम्प्रूवमेंट करके आपको दे रहा है, ठीक है। तो उसी वजह से दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ यदि आपने गूगल फाइल को यहाँ पर अपडेट नहीं किया है तो आपको दोस्तों अपडेट करना होगा, ठीक है। अपडेट करोगे तब जाके ही प्रॉब्लम सॉल्व होगा। तो अपडेट करने से बग्स प्रॉब्लम वगैरह फिक्स होते हैं, लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाते हैं, ठीक है। लेटेस्ट जो भी दोस्तों यहाँ पर फीचर्स है वो भी आपको दिया जाता है। तो अपडेट करके देखिए, अपडेट कर आपके अपडेट के बाद दोस्तों यहाँ पर एक बार मोबाइल जो है उसको रिस्टार्ट जरूर कर लीजिएगा। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आप गूगल फाइल पर जाके देखिए, वो फाइल दोस्तों आ चुका होगा, आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया होगा, ठीक है। यदि आपका प्रॉब्लम दोस्तों इसी से सॉल्व हो जाता है तो फिर अच्छी बात है, आपको आगे सॉल्यूशन करने का ज़रूरत भी नहीं है, वीडियो यहाँ पर आपको आगे देखने का भी जरूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। यदि आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तभी दोस्तों यहाँ पर आप आगे बढ़िएगा और दोस्तों वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर आगे सॉल्यूशन आपको क्या करना है, यदि अभी भी आपको सेम प्रॉब्लम है तो एक बार दोस्तों आप सेटिंग पर चले जाइए। तो सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ ऐप्स पर क्लिक करना है, उसके बाद मैनेज ऐप पर, मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजमेंट करके आपको ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा, या तो फिर ऐप मैनेजर, ठीक है। यदि आपके पास वीवो है तो उसमें दोस्तों आपको ऐप मैनेजर करके मिलेगा। तो यहाँ पर आपको आ जाना है, फाइल्स बाय गूगल पर क्लिक करना है और दोस्तों आपको इसका जो डेटा है उसको क्लियर अप कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों डेटा क्लियर अप करने से कुछ नहीं होगा, आप डेटा आराम से क्लियर कर सकते हैं, सिर्फ इसका जो प्रॉब्लम है वही फिक्स होगा। उसके बाद दोस्तों ऐप परमिशन पर जाइएगा, सारे परमिशंस को अलाउ कर लीजिए। परमिशंस अलाउ करने के साथ ही साथ मोबाइल को भी एक बार रिस्टार्ट कीजिएगा। उसके बाद जाइए आप गूगल फाइल के अंदर पे जाके देखिए, प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो चुका होगा, ठीक है। तो बस आपको ये सॉल्यूशन कर देना है और फिर दोस्तों देखिए कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व होता है। और दोस्तों यदि आपको किसी भी तरह का और प्रॉब्लम्स है तो दोस्तों आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज जरूर कीजिएगा। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.